pawansingh बना लिए हैं नई पार्टी, जिस पार्टी का नाम है sarv samaj party। जी हाँ, sarv samaj party के मतलब तो आपको समझ में आ ही रहा होगा, यानी कि सभी समाज का पार्टी pawansingh बना चुके हैं। अब pawansingh पास होंगे कि फेल होंगे, हिट होंगे कि फ्लॉप होंगे, सारे चीज़ पर आपको मैं चर्चा करूंगा। हालांकि pawansingh पार्टी किस बेसिस पर बनाए हैं, क्या सोचकर बनाए हैं, क्या उनको अच्छा लगा, क्या उनको ख़राब लगा और किस लिए वो पार्टी बनाए हैं, सारे चीज़ पर मैं आपसे चर्चा करूंगा। हालांकि pawansingh ने जब से पार्टी बनाने की घोषणा की है तो इतना तो तय हो गया है कि भोजपुरी इंडस्ट्री में pawansingh कहीं ना कहीं राजनीति में बहुत ज़्यादा एक्टिव नजर आ रहे हैं। जी हाँ, आखिर pawansingh को गुरु कौन है, pawansingh को सलाहकार कौन है, ये तो हम लोगों को मालूम नहीं है, लेकिन pawansingh कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री बनने का अब सपना देखने लगे हैं। जी हाँ, सपना देखना भी चाहिए। हालांकि मुख्यमंत्री के दावेदार pawansingh अपने आप को समझ रहे हैं, इसलिए कि pawansingh को कहीं ना कहीं जो चुनाव में जो बहुमत मिला है, चुनाव हार जीत तो, तो बात अलग ही होती है, लेकिन जिस तरीके से pawansingh को चुनाव में जो नतीजे मिले हैं, 2,75,000 निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में वोट मिले हैं, तो कहीं ना कहीं pawansingh का कॉन्फिडेंस बढ़ा हुआ है। और pawansingh का कॉन्फिडेंस बढ़ने के बाद जो pawansingh अपने, अ, वो जो पोस्टर को, पोस्टर को वायरल किया गया है sarv samaj party का, उसमें लिखा गया है महंगाई से त्राहिमाम जनता, बेरोजगारी से त्राहिमाम युवक यानी युवा। तो कहीं ना कहीं pawansingh, अ, मोदी जी को टारगेट करने लगे हैं और कहीं ना कहीं केंद्र में मोदी जी की सरकार है, मोदी जी की तरफ से pawansingh को टिकट भी नहीं मिलता है। हालांकि pawansingh लोग बोलते हैं कि, अ, अपने अपने जात का हर कोई नेता होता है, ये बात बिल्कुल सच्चाई है। कुछ हमारे मित्र लोग बोलते हैं कि पवन भैया सबके नेता हैं, सही बात है कि pawansingh सबके नेता हैं, लेकिन जब राजनीति में लोग आते हैं तो भैया जातिवाद में कन्वर्ट हो जाते हैं। जातिवाद का नतीजा ये मिला कि pawansingh को अच्छी तरीके से लोग वोट नहीं कर पाए और pawansingh चुनाव नहीं जीत पाए। मात्र जातिवाद के वजह से ही pawansingh का चुनाव में हार का सामना करना पड़ा, वरना pawansingh चुनाव जीत जाते हैं। अब जो जाति के लोग pawansingh को वोट किए नहीं किया, या फिर सर्व जाति के लोगों ने pawansingh को वोट किया है, बात सच्चाई है कि बहुदलीय वोट pawansingh को मिला है, हर एक, अ, जात का, हर एक दल का pawansingh को वोट मिला है, तो pawansingh ने भी sarv samaj party बना लिया है। पार्टी की सबसे अच्छी खासियत क्या है, उसमें बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी का पोस्टर लगाया गया है, सुभाष चंद्र बोस जी का फोटो लगाया गया है, भगत सिंह जी का फोटो लगाया गया है, सर्वपल्ली राधा जी का फोटो लगाया गया है। तो कहीं ना कहीं pawansingh बहुत अच्छे तरीके से पोस्टर में भी फोटो को उन्होंने सजाया है और वीर कुंवर सिंह का फोटो उसमें लगाया गया है, नहीं लगाया गया है मालूम नहीं है, क्योंकि pawansingh वीर कुंवर सिंह के धरती से ही आते हैं और वीर कुंवर सिंह महापुरुष आप तो जानते ही हैं।
अब कुल मिलाकर बात ये होता है कि कुछ लोग बोलते हैं कि जातिवाद बिहार में है, लेकिन पवन भैया सबके नेता हैं, पर सबके नेता रहने से काम नहीं चलता है। हर एक जाति के लोग अपने अपने जाति के लिए मरते हैं, चाहे नेता हो चाहे जो भी हो, क्योंकि आप देखते हैं कि यादव समाज का सबसे बड़े चेहरा और सबसे बड़े नेता कौन है? लालू प्रसाद यादव जी। जी हाँ। चौधरी समाज का सबसे बड़ा नेता कौन है? मुकेश सहनी जी। भूमिहार समाज के नेता कौन है? तो ब्रह्मेश्वर मुखिया जी को तो आप जानते ही हैं, अभी भी लोग उनको मानते हैं, लेकिन अभी फिलहाल आशुतोष कुमार जी भी अपने समाज को लेकर चल रहे हैं। और क्या है नहीं है, तमाम जाति में अपने अपने जाति के लोग एक नेता बन बैठे हैं। आखिर असदुद्दीन ओवैसी जो हैं गुजरात के जो सांसद हैं, ओवैसी को भी लोग वोट करने लगे हैं मुसलमान समाज के। हालांकि अपने अपने समाज को लोग नेता मानते हैं। उपेंद्र कुशवाहा जी अपने कुशवाहा समाज का नेता है, नीतीश कुमार जी हैं जो कि उनको भी लोग अपने कुशवाहा समाज के लोग बड़े नेता मानते हैं। तो जातिवाद तो हर जगह है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि पावर स्टार pawansingh वो भी राजपूत समाज के बहुत बड़े नेता बन गए हैं। जी हाँ, लवली आनंद और आप देख सकते हैं कि आनंद मोहन जिस तरीके से राजपूत के चर्चित नेता थे, ठाकुर के कुएं कौन कौन जो मैटर हुए थे, पार्टी भी वो छोड़ दिए थे तेजस्वी यादव का। तो लवली आनंद के बाद कहीं ना कहीं उभर रहे हैं, तो पावर स्टार pawansingh उभर रहे हैं, क्योंकि निर्दलीय प्रत्याशी भाई उन्होंने वोट लाया है। अब वोट लाने के बाद देखते हैं कि विधानसभा सीट पर किस किस लोगों को अपने सीट से चुनाव लड़ाते हैं, pawansingh का प्रभाव क्या होगा। अगर pawansingh के वजह से कोई भी चुनाव हार गया, अगर pawansingh के वजह से विधानसभा में कोई भी उनके प्रतिद्वंदी या फिर उनके विरोधी चुनाव pawansingh का विरोधी अगर हार जाता है, तो मान के चलिए कि pawansingh मुख्यमंत्री के दावेदार हों या ना हो, लेकिन pawansingh का भी बिहार में एक अपने राजपूत समाज का नेता बन के उभरने का बहुत बड़ा मौका मिलेगा। क्योंकि pawansingh जिस तरीके से और जिस वे में, जिस मूड से चले हैं पार्टी बनाने, तो कहीं ना कहीं कुछ उनका सोच होगा, कहीं ना कहीं कुछ लक्ष्य होगा, या फिर लोकसभा चुनाव में उनके साथ हुए छल गद्दारी और pawansingh को जिस तरीके से धोखा मिला, उसका गुस्सा कहे चाहे जो भी कहे, चाहे pawansingh को क्या ऐसा लगा है कि पार्टी में बनाने से, हालांकि पार्टी बहुत सारे लोग बिहार में बनाए, लोग सक्सेस नहीं हुए, pawansingh सक्सेस होंगे कि नहीं होंगे, चाहे किन किन लोगों को अपने पार्टी में pawansingh रखेंगे, क्योंकि सर्वदलीय यानी कि सर्व समाज पार्टी pawansingh बना रहे हैं, तो उस समाज में, उस सर्व समाज में यादव होना चाहिए, मुसलमान होना चाहिए, पासवान होना चाहिए, भूमिहार होना चाहिए, राजपूत होना चाहिए, तमाम जाति जाति के लोगों को, हर एक जाति, चाहे चाहे महादलित हो, चाहे एस सी एस टी हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे माइनॉरिटी समाज के जो भी लोग हों, pawansingh को अगर पार्टी में रखते हैं, चाहे तोड़ कर जोड़ कर, क्योंकि बहुत सारा राजनीति होता है, तोड़ जोड़ का होता है, अगर इस चीज़ में pawansingh सक्सेस होते हैं तो हो सकता है कुछ भी हो सकता है। लेकिन देखते हैं कि pawansingh पार्टी का घोषणा कब करते हैं। खबर ये भी है कि बिहार के तमाम विधानसभा सीटों पर pawansingh अपने उम्मीदवार को चुनाव लड़ाएंगे और उनका विरोधी कौन है? भाजपा, यानी कि नरेंद्र मोदी जी ने उन्होंने टिकट नहीं दिया pawansingh को, तो उनसे कहीं ना कहीं उनका बहुत बड़ा विवाद छिड़ा हुआ है। और pawansingh ने कहीं कहीं जिस तरीके से अपना मूड को ऑफ कर रखा है और pawansingh जिस तरीके से पार्टी बनाने का फैसला उन्होंने लिया है, तब देखते हैं कि कितना असर आता है, क्योंकि भाई विधानसभा चुनाव बहुत जल्दी नज़दीक है। और खबर यह है कि अपनी पत्नी को भी pawansingh चुनाव लड़ा सकते हैं सासाराम विधानसभा से, या फिर काराकाट विधानसभा से, चाहे विक्रमगंज विधानसभा से, चाहे शाहबाद के किसी भी क्षेत्र से अपनी पत्नी को चुनाव लड़ा सकते हैं। खबरें ये भी है कि आरा से अपनी माँ, यानी कि pawansingh जिनको आदर्श मानते हैं, माँ का आदेश पर हमेशा pawansingh रेडी रहते हैं और खड़े रहते हैं, तो हो सकता है कि अपनी माँ को भी चुनाव pawansingh लड़ा सकते हैं, क्योंकि pawansingh के वजह से शाहाबाद की वो तमाम सीटें भाजपा हार गई और कहीं ना कहीं राजपूत समाज के बहुत बड़े नेता आर के सिंह pawansingh के ऊपर टिप्पणी करना पड़ गया भारी, और कहीं ना कहीं आर के सिंह को कोई हराने वाला अभी तक कोई पैदा नहीं हुआ था, लेकिन आर के सिंह को भी हार का सामना करना पड़ा। बक्सर की सीटें हार गई pawansingh के वजह से भाजपा, और तमाम ऐसे ऐसे सीट है, आपके सासाराम सीट है, वहाँ पर भी भाजपा हार गई। और जिस जगह अमित शाह मोदी जी का एंट्री होता है वहाँ से भी चुनाव लोग हार जाते हैं। काराकाट में उपेंद्र कुशवाहा जी हार गए, जहानाबाद में सुरेंद्र यादव चुनाव जीत गए उनके प्रतिद्वंदी को हरा के। तो कहीं ना कहीं pawansingh को कॉन्फिडेंस आया है कि हमें भी लोग चाहने वाले हैं, इसलिए pawansingh अपने पार्टी बनाने का मूड बना लिया है। और देखिए किस दिन उसका घोषणा होता है। हालांकि खबर ये है कि पार्टी बन गई है pawansingh की, और पार्टी बनने के बाद देखते हैं कि वो पार्टी के लिए क्या करते हैं, क्योंकि पार्टी बनाने के बाद राजनीति में जब आप एक्टिव हो-, होंगे, हार जीत तो लगा रहता है, लेकिन अगर pawansingh की वजह से दो चार पाँच सीट भी अगर फिर हार, हार गई विधानसभा में भाजपा, तो pawansingh किसी भी पार्टी से अपना टाई अप करके दो चार दस सीट ले सकते हैं, पाँच सीट ले सकते हैं, क्योंकि भैया मुकेश सहनी भी शुरू से हारते आ रहे हैं, लेकिन फिर भी वो मुकेश सहनी अपने चौधरी समाज के बहुत बड़े नेता बने हुए हैं। और pawansingh को भी मौका मिलेगा, क्योंकि अगर pawansingh अगर कुछ टिकट पर अगर कुछ चुनाव लोग हार, जीत जाते हैं तो pawansingh भी बहुत बड़े मंत्री के दावेदार हो सकते हैं। मुख्यमंत्री बने कि उप मुख्यमंत्री बने मालूम नहीं है, लेकिन राजपूत समाज का सबसे बड़ा चेहरा pawansingh बनकर उभरने वाले हैं। ये खबरें सोशल मीडिया पर तमाम जगह ऐसे ऐसे चल रही है, क्योंकि भैया बिहार में जातिवाद ही होता है। चलिए फिलहाल इतना ही। आपका, आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं, pawansingh का पार्टी बनाना सही है या नहीं है? हाँ, एक बात और जाते जाते कहना चाहूँगा कि pawansingh पार्टी तो बना रहे हैं, लेकिन उनके दर्शक काफ़ी कमेंट में लिख रहे हैं कि उनको गाना संगीत, मनोरंजन, इंटरटेनमेंट, फिल्में, तमाम चीज़ें करनी चाहिए, क्योंकि pawansingh गाना गायकी से थोड़ा दूरी बनाए हुए हैं और pawansingh राजनीति में लगातार एक्टिव हैं। तो pawansingh को हर एक बिंदुओं पर काम करना चाहिए, उनको गायकी गायकी में भी रहना चाहिए, इसलिए गायकी क्षेत्र में रहना चाहिए कि उनके ऑडियंस काफ़ी उनके गायकी को पसंद करते हैं और गायकी के साथ साथ pawansingh का पहचान ही गायकी है, दूसरा पहचान pawansingh का कुछ नहीं है। और सुपरस्टार बने हैं तो कहीं ना कहीं गायकी की वजह से ही pawansingh बने हैं, तो गायकी में भी pawansingh को रहना चाहिए। लेकिन देखते हैं कि राजनीति में pawansingh इस बार जो पार्टी बना रहे हैं, इस पार्टी में क्या क्या फैसला लेने वाले हैं, क्या क्या घोषणा करने वाले हैं, उनका उद्देश्य क्या होगा, उनका लक्ष्य क्या है। फिलहाल इतना ही। आपका भाई chhotutabahi।